Hello friends, welcome back to our channel education and learning point. दोस्तों, ये आज का हमारा टेस्ट नंबर फिफ्टीन है। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने पहले प्रश्न की। पहला प्रश्न है हमारा, केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना सरकार द्वारा फरवरी उन्नीस में भ्रष्टाचार निवारण समिति की सिफारिशों के आधार पर की गई थी, जिसके अध्यक्ष थे answer is option B, K Santhanam. K Santhanam. ये जो के संथानम थे, इनका पूरा नाम है कस्तूरी रंगा संथानम। कस्तूरी रंगा संथानम इनका पूरा नाम है। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या दो, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में बुंदेलखंड विश्वविद्यालय स्थित है? बुंदेलखंड विश्वविद्यालय स्थित है किस जिले में? इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, झांसी। झांसी हमारा सही आंसर है। ये जो विश्वविद्यालय है ये 26 अगस्त 26 अगस्त 1975 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा इस क्षेत्र में उच्च शिक्षा प्रदान करने के लिए इसकी स्थापना हुई। किसकी? बुंदेलखंड विश्वविद्यालय की। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित में से इस एक मामले में राज्यसभा के पास लोकसभा के बराबर शक्ति और प्रतिष्ठा होती है। निम्नलिखित में से इस मामले में राज्यसभा के पास लोकसभा के बराबर शक्ति और प्रतिष्ठा होती है। तो जो इसका आंसर होगा क्या होगा? इसका आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी, संवैधानिक संशोधन विधेयकों को पेश और पारित करना। Option D is correct. अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या चार, संविधान के अनुच्छेद में बलात् श्रम दासता का प्रतिषेध परिकल्पित है। संविधान के अनुच्छेद में बलात् श्रम दासता का प्रतिषेध परिकल्पित है। A twenty five, article twenty five, B article twenty four, C article twenty two, D इनमें से कोई नहीं। जो हमारा इसका उत्तर है वो क्या होगा? ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। बाकियों के बारे में भी मैं आपको जानकारी दे दूं। ये आर्टिकल 25 जो है इसके अंतर्गत क्या कहा गया है? इसके अंतर्गत कहा गया है अंतःकरण की ओर धर्म के अबाध रूप में, धर्म के अबाध रूप में मानने और आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता। ये तो हो गया हमारा आर्टिकल 25। आर्टिकल 22 हमारा क्या कहता है? ये कहता है हमारा कुछ दशाओं में गिरफ्तारी, कुछ दशाओं में गिरफ्तारी, गिरफ्तारी और निरोध में संरक्षण, गिरफ्तारी निरोध में संरक्षण। ये हो गया हमारा आर्टिकल 22। आर्टिकल 24 हमारा क्या कहता है? आर्टिकल 24 हमारा कहता है कारखानों में बाल श्रम आदि का निषेध, कारखानों में बाल श्रम, आदि का निषेध। ये हो गया हमारा आर्टिकल 24। अच्छा, ये जो प्रश्न कह रहा है यहाँ पर संविधान के अनुच्छेद में बलात् श्रम दासता का प्रतिषेध परिकल्पित है, तो ये जो बलात् श्रम दासता वाला है ये किस आर्टिकल के अंतर्गत आता है? ये आता है हमारा आर्टिकल 23 के अंतर्गत, यानी आर्टिकल 23 के अंतर्गत। आर्टिकल 23 के अंतर्गत क्या है? बलात् श्रम व मानव के दुर्व्यापार का निषेध। अच्छा, ये आर्टिकल 24 और 23 दोनों से मिलते जुलते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत इसमें डिफरेंस है इनमें। तो बला आर्टिकल 23 है हमारा बलात् श्रम व मानने के दुर्व्यापार का निषेध, और आर्टिकल 24 हमारा कारखानों में बाल श्रम आदि का निषेध। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न, इसका जो उत्तर है हमारा इनमें से कोई नहीं। और ये जो बलात् श्रम दासता आता है ये आर्टिकल 23 के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या 5, निम्नलिखित में से किसी का किस कारपोरेट द्वारा लिंक्डइन का अधिग्रहण किया गया था? निम्नलिखित में से किस कारपोरेट द्वारा लिंक्डइन का अधिग्रहण किया गया था? इसका आंसर है option A is correct, Microsoft, Microsoft द्वारा। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या 6, who is the author of the book the third pillar how markets and the state leave the community behind? इस बुक के जो ऑथर हैं the third pillar how markets and the state leave the community behind, इसके इस बुक के ऑथर कौन है? आंसर क्या है इसका? इसका आंसर है option A Raghuram Rajan. Option A is correct. अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या 7, ब्रिटिश शासन के दौरान भारत के प्रथम वन महानिरीक्षक कौन थे? भारत के प्रथम वन महानिरीक्षक कौन थे ब्रिटिश शासन के दौरान? Option B is correct, Dietrich Brandis, Dietrich Brandis. Option B हमारा सही है। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या 8, निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक स्थान युग्म सही सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक स्थान युग्म सही सुमेलित नहीं है? ए आमेर का किला जयपुर, बी एतमादुद्दौला का मकबरा आगरा, सी चांद मीनार देवारी, डी कुतुब मीनार दिल्ली। इसका आंसर है ऑप्शन सी चांद मीनार देवारी। जो कि चांद मीनार है ये देवारी में नहीं, ये महाराष्ट्र में स्थित है। महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में स्थित है ये चांद मीनार। ये जो चांद मीनार का निर्माण हुआ था ये अलाउद्दीन बहमनी ने साल 1445 में कराया था। साल 1445 में इसका निर्माण करवाया था। इस मीनार के बारे में ज़्यादातर कहा जाता है कि ये कुतुब मीनार, जो दिल्ली में कुतुब मीनार है तो इससे ये कई हद तक मिलता जुलता है ये। और ये मीनार जो है ये इंडो इस्लामिक, इंडो इस्लामिक जो वास्तुकला है, इंडो इस्लामिक, इंडो इस्लामिक जो वास्तुकला है उसका बेहतरीन नमूनों में से एक माना जाता है इस चांद मीनार, इस चांद मीनार को। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या 9, कश्मीर घाटी में हिमनदों की मिट्टी और अन्य सामग्री के मोटे निक्षेपों को किस रूप में जाना जाता है? निक्षेपों को किस रूप में जाना जाता है? ये माफ़ कीजिएगा, यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट है। कश्मीर घाटी में हिमनदों की मिट्टी और अन्य सामग्री के मोटे निक्षेपों को किस रूप में जाना जाता है? ऑप्शन बी इज करेक्ट, करेवा के नाम से। अगला प्रश्न है हमारा, प्रश्न संख्या दस। निम्न में से कौन लघु हिमालय की तीन प्रमुख श्रेणियों में से एक नहीं है? लघु हिमालय की तीन प्रमुख श्रेणियों में से एक नहीं है। इसमें से क्या इसका आंसर होगा? इसका आंसर होगा सी, जास्कर। अगला प्रश्न है हमारा, प्रश्न संख्या ग्यारह। निम्नलिखित में से कौन गुप्त साम्राज्य का प्रथम शासक था? गुप्त साम्राज्य का प्रथम शासक था। इसका आंसर है बी, चंद्रगुप्त प्रथम। Option B is correct. अगला प्रश्न हमारा, प्रश्न संख्या बारह। माल और सेवा कर जीएसटी शासन के तहत अगस्त 2021 तक उच्चतम दर, उच्चतम कर दर स्लैब क्या है? माल और सेवा कर जीएसटी शासन के तहत अगस्त 2021 तक उच्चतम कर दर स्लैब क्या है? तो हमारा इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर है हमारा ऑप्शन सी 28 परसेंट यानी 28 परसेंट हमारा कर दर, कर जो, कर की जो दर थी वो 28 परसेंट है। अगला प्रश्न प्रश्न है हमारा तेरह, प्रश्न संख्या तेरह। जल वाष्प को वापस पानी में बदलने की प्रक्रिया को संदर्भित करने के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर है डी, संघनन यानी कि कंडेंसेशन। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौदह। विरासत ए खालसा नामक संग्रहालय निम्नलिखित में से किस शहर में स्थित है? विरासत ए खालसा नामक संग्रहालय निम्नलिखित में से किस शहर में स्थित है? A Paonta Sahib, B Anandpur Sahib, C Amritsar, D Nanded. जो इसका आंसर है वो क्या है? इसका आंसर है हमारा बी, आनंदपुर साहिब। जो आनंदपुर साहिब है ये हमारा सिख धर्म का एक संग्रहालय है। सिख धर्म का एक संग्रहालय है आनंदपुर साहिब संग्रहालय है, जो भारत के पंजाब राज्य की राजधानी चंडीगढ़ के पास एक चंडीगढ़ के पास आनंदपुर साहिब में स्थित है। अगला प्रश्न है हमारा, इसका जो उत्तर है वो आनंदपुर साहिब है। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या पंद्रह। अनुच्छेद 213 के तहत प्रख्यापित अध्यादेश को वापस लिया जा सकता है। अनुच्छेद 213 के तहत प्रख्यापित अध्यादेश को वापस लिया जा सकता है। इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन ए, राज्यपाल यानी गवर्नर द्वारा। आर्टिकल 213 क्या कहता है? आर्टिकल 213 कहता है विधानमंडल के विश्रांति काल में अध्यादेश प्रख्यापित करने की राज्यपाल की शक्ति। फिर से बता दूं मैं आपको, आर्टिकल 213 के अंतर्गत है विधानमंडल के विश्रांति काल में अध्यादेश प्रख्यापित करने की राज्यपाल की शक्ति।
Option A is correct, राज्यपाल, गवर्नर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या सोलह, भारतीय व्यक्ति को ब्रिटिश सम्राट ने नाइटहुड की उपाधि, नाइटहुड की उपाधि उपाधि से नवाजा था, लेकिन जलियांवाला हत्याकांड के बाद उनके द्वारा इस, इसे वापस कर दिया गया। मतलब भारतीय जो व्यक्ति, भारतीय व्यक्ति थे, किस किस भारतीय व्यक्ति को ब्रिटिश सम्राट ने नाइटहुड की उपाधि से नवाजा था, लेकिन जलिया, जलियांवाला हत्याकांड के बाद उनके द्वारा इस उपाधि को वापस कर दिया गया था। जलियांवाला बाग का जो हत्याकांड हुआ था उसके बाद उन, ये ब्रिटिश सरकार द्वारा जो उपाधि दी गई थी उस व्यक्ति को, भारतीय व्यक्ति को, तो उन्होंने इसको वापस कर दिया था। तो वो कौन थे? इसका आंसर क्या होगा हमारा? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, रविन्द्रनाथ टैगोर। जो ये रविन्द्रनाथ टैगोर, ब्रिटिश सरकार ने टैगोर को नाइटहुड की उपाधि दी थी, लेकिन तेरह अप्रैल तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में हुए जलियांवाला बाग का जो हत्याकांड हुआ था उसके विरोध में उन्होंने नाइटहुड की उपाधि ब्रिटिश सरकार को वापस कर दी थी। ये हो गया हमारा इसका ऑप्शन आंसर रहेगा इसका रविन्द्रनाथ टैगोर। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सत्रह, पानी के नीचे ध्वनि संकेतों का पता लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है। इसका आंसर रहेगा हमारा, इसका आंसर है ऑप्शन बी, हाइड्रोफोन। पानी के नीचे जो ध्वनि संकेत हैं इनका पता लगाने के लिए हाइड्रोफोन का प्रयोग किया जाता है। बाकी ये जो एमीटर है इसका प्रयोग कब किया, ये किस लिए यूज़ होता है? एमीटर, एमीटर होता है हमारा, इसको एमआपी भी बोलते हैं, इसको एमआपी भी बोलते हैं। किसी परिपथ की किसी शाखा में बहने वाली विद्युत धारा को मापने वाला यंत्र, ये हो गया हमारा एमीटर। और जो हमारा पायरोमीटर है, पायरोमीटर क्या होता है? पायरोमीटर को एक उत्ताप मापी भी बोलते हैं, उत्ताप मापी, ये हो गया हमारा पायरोमीटर, इसको उत्ताप मापी भी बोलते हैं। इसका क्या प्रयोग होता है, क्या क्या यूज़ होता है इसका? जब किसी वस्तु का तापमान बहुत अधिक होता है, इसका ताप का मापन सामान्यतः तापमापी, जैसे कि जैसे कोई वस्तु है उसका जो टेम्परेचर है अगर मापना है तो वो बहुत ज़्यादा हाई है उसका टेम्परेचर, तो हम नॉर्मल थर्मोमीटर जो होते हैं उनसे नहीं माप सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना होता है, जैसे कि एक शब्द में कहें तो किसी उच्च ताप के मापन के लिए प्रयुक्त होने वाली तापमापी को पायरोमीटर कहते हैं। जैसे कि कोई भट्टी है, अगर आपको उस भट्टी के आसपास के एरिया का तापमान मापना है तो आप किसी नॉर्मल थर्मामीटर से थर्मामीटर से उसको नहीं माप सकते हैं। तो इसलिए ऐसी ऐसी जगह पर पायरोमीटर का यूज़ किया जाता है। हमारा बोलोमीटर क्या है? बोलोमीटर हमारा जो होता है ये किस लिए यूज़ होता है? ये होता है, इसका जो प्रयोग होता है ये ऊष्मीय विकिरण मापने के लिए, ऊष्मीय विकिरण मापने के लिए बोलोमीटर का यूज़ होता है, ऑप्शन डी। और जो हमारा इसका जो उत्तर है वो हमारा ऑप्शन बी, हाइड्रोफोन। पानी के नीचे ध्वनि संकेतों का पता लगाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? हाइड्रोफोन का। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या अठारह, प्रशासनिक सुविधा के लिए उत्तर प्रदेश में कितने नगर पालिका म्युनिसिपल बोर्ड हैं? तो जो इसका आंसर है वो है ऑप्शन ए, दो सौ छब्बीस। दो सौ छब्बीस बोर्ड म्युनिसिपल बोर्ड हैं। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या उन्नीस, कुछ या माफ़ कीजिएगा यहाँ कुछ नहीं है, यहाँ होगा टीपू। टीपू सुल्तान किस युद्ध में मारा गया? किस युद्ध में मारा गया टीपू सुल्तान? तो ए सेरिंगपटम की लड़ाई सत्रह सौ निन्यानवे, इसका जो आंसर है सेरिंगपटम की लड़ाई सत्रह सौ निन्यानवे हमारा सही आंसर है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बीस। दोस्तों ये आज की श्रृंखला का हमारा अंतिम प्रश्न होगा। निम्नलिखित में से किन राज, राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों में कावेरी जल विवाद न्यायाधिकरण में शामिल है? ये कावेरी जो जल विवाद है ये आपने काफ़ी बार अखबारों में भी सुना होगा। निम्नलिखित में से किन राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों में कावेरी जल विवाद न्यायाधिकरण में शामिल है? तो जो इसका आंसर है वो है ऑप्शन बी, केवल कर्नाटक, तमिलनाडु, पुडुचेरी और Kerala. Option B is correct, Karnataka, Tamil Nadu, Puducherry और केरल। ऑप्शन बी हमारा सही है। अगला दोस्तों आज के आज के प्रश्नों की श्रृंखला हमारी यहीं पर समाप्त होती है। आप हमें YouTube, Telegram, Instagram, Facebook page पर भी लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगली श्रृंखला में, तब तक के लिए नमस्कार।